कि हालो स्टुडेंट्स के वाले बच्चों के अंदर अंसर्टेनिटी बनी हुई है कि भाईया के वाई की वेवसाइट पर जो हमारी एक्जाम के रिगार्डिंग कोई भी नोटिस नहीं आ रहा है हमारी एक्जाम कब होगी हमारे 12 के एक्जाम भी है जो 12 वाले बच्चे थे वह बोल रहे थे कि भाईया हमारे 12 के एक्जाम भी है हम जेई की ओर देखें कि की वाई की ओर देखें कि 12 की ओर देखें किस ओर जाए किस मोड पे चले हम यह गाड़ी जा रही है इस रास्ते ओके बहुत सारे बच्चों की यह एक इंसर्ट आ रहा है तो आपका एक्जाम कोई भी नोटिपिकेशन आपने देखा होगा वेफसाइट पर नहीं अपडेट किया गया है अब आपके एक्जाम कब हो सकते हैं कब पूरे पूरे चांस लग रहे हैं एक लिस्ट जो है थर्ड वीक ओप मार्स के अंदर जैसे कि जो भी ओलम्पियाड हो रहे हैं तो उसके किसी भी हाल में नहीं हो सकते तो एटलिस सेकंड वीक ओप मार्च ही मान के चल सकते हो ओके फस्ट वीक में भी बहुत कम चांस लग रहे हैं तो सेकंड वीक ओप मार्च में भी मान के चल सकते हो के ओपी वाई का जो भी सारा सीस्टम है तो जब सबसे बड़ा जो प्रोब्ल सबसे इंपोर्टेंट है यार एक्जाम डेट कब आईगी अब जो आपको क्या करना चीए क्या कौन सा सलेबस क्या पढ़ना चीए कौन सी बुक पढ़नी चीए ठीक है मैं कोई आपको यार कोई बुक बेचने नहीं आया हूँ ना मैं कुछ बेचता हूँ क्योंकि मैं छबरी यूटुबर नहीं हूँ ठीक है confidence के साथ कह सकता हूँ रही बात आपके सलेबस की तो एटलिस्ट आज एगर मैं बात करूँ तो 15 हो जानी चीए 15 फरवरी हो चुकी है तो यार मैं तुमको 20 फरवरी तक का टाइम देता हूँ 20 फरवरी तक जितना पढ़ सकते हो के पीवाई वाला सारा सब कुछ रट द जिससे क्या होती है बहुत ज्यादा प्रोब्लम आती है अब आप 20 तारिक तक जितना पढ़ लिया है पूरा फिर रिवाइस करना शुरू कर दो ज्यादा से दादा मौक टेस्ट लगाओ और जब भी आपकी एक्जाम नजदी का जाती है तो वहां पे आप जो मौक टेस्ट लगाना बंद कर सकते हैं विकोज अगर आपके मौक टेस्ट में नमर कम आते हैं तो आपको तोड़ी अंदर से फिलिंग्स गलत आने लगती है कि यार मेर माक्स आएंगे कि नहीं आएंगे दी मोटिवेट हो जाते हैं तो आप जो है लास्ट जो भी आपके 5-6 दिन बसते ह लगाए तो ही आपके लिए अच्छा है जता के खूब पढ़ाई करो और को फोड़ दो जचा के फोड़ दो ठीक है और बहुत अच्छे माक्स लेकर आओ फिर तुमारा इंट्रव्यू लेंगे अंडी टीवी जीए फाइफ पे आया इटी खड़कूरा यह सी बेंगलोर ठ लाने वाला मेरे को वोट सब्सक्राइब कर सकता है ठीक है ठीक है बच्चों थैंक यू थैंक यू खूब पढ़ते रहो की पसलिंग चोटों से प्यार करिए बड़ों को समाने करिए थैंक यू